नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके राशिफल की। 2023 का साल आपके लिए कैसा रहने वाला है। सभी लोग जानना चाहते हैं कि नया साल 2023 हमारे लिए कैसा रहने वाला है, मेरे और मेरे परिवार के लिए कैसा रहेगा, मेरा व्यापार आगे बढ़ेगा या नहीं, नई समस्याओं का सामना तो नहीं करना पड़ेगा, साल 2023 कैसा रहेगा, इसको लेकर कई प्रकार के विचार हमारे मन में घेरे रहते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 2023 कैसा रहने वाला है। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Prathamesh Jyotish को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो।
2023 में हम अगर मिथुन राशि के ग्रह गोचर की बात करें तो फिर 2023 के अनुसार इस वर्ष आपकी राशि के अष्टम भाव में लंबे अरसे से विराजमान शनि महाराज 17 जनवरी को अपना अपना गोचर करते हुए मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में आपके भाग्य स्थान पर आएंगे। इस प्रकार ये एक तरफ जहां आपके लिए आपको भाग्यशाली बनाएगा तो वहीं दूसरी तरफ आपकी शनि देव की ढैया को भी समाप्त कर देगा और आपको शनि देव के द्वारा होने वाले अशुभ प्रभाव से मुक्ति मिलेगी तथा आप अपने भाग्य का लिखा हुआ प्राप्त कर पाएंगे। देवताओं के गुरु बृहस्पति जो वर्ष की शुरुआत में आपके दसम भाव में चल रहे हैं, वे 22 अगस्त को आपके एकादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे। राहु महाराज का गोचर 30 अक्टूबर को आपके एकादश भाव से निकलकर दसम भाव में मीन राशि में होगा और केतु महाराज भी इसी प्रकार पंचम भाव से निकलकर आपके चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे। ग्रहों का ये गोचर आपके जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन लेकर आएगा। इसके अलावा अन्य ग्रह भी समय समय पर अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके जीवन पर अपना प्रभाव डालेंगे। 2023 में अगर हम मिथुन राशि के करियर की बात करें तो इसके अनुसार इस वर्ष मिथुन राशि के जातकों को जनवरी के बाद अपने करियर में अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। दसम भाव का स्वामी बृहस्पति दसम भाव में वर्ष की शुरुआत में होने से करियर की स्थिति अच्छी रहेगी, लेकिन अष्टम भाव में बैठे शनि की दृष्टि होने की वजह से आपके करियर में उतार चढ़ाव बना रहेगा और नौकरी को लेकर आपके मन में ऊहापोह की स्थिति बनी रहेगी। 17 जनवरी को शनि आपके नवम भाव में प्रवेश करेंगे, उसके बाद आपके लिए समय अच्छा आने लगेगा, लेकिन यह समय एक बदलाव को भी दर्शा रहा है। यदि आप बहुत समय से आप प्रतीक्षा कर रहे थे तो इस समय आपको आपका तबादला हो सकता है। इसके अतिरिक्त यदि आप नौकरी में बदलाव की कोशिश कर रहे हैं तो ये समय शनिदेव की कृपा से आपको इस संबंध में अच्छे परिणाम भी प्रदान कर रहा है। 22 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति के एकादश भाव में जाने से और उसके ऊपर नवम भाव में बैठे शनिदेव महाराज की दृष्टि होने के कारण आपको अपने करियर में अच्छी सफलता मिलने के योग बनेंगे। मिथुन राशि 2023 के अनुसार आपका कद अपने कार्य क्षेत्र में ऊंचा होगा और इस दौरान आपकी तनख्वाह में भी वृद्धि होगी। इस समय आपकी तरक्की के अच्छे योग बनेंगे और आपके कार्यभार में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। इस प्रकार ये वर्ष मध्य अंतिम महीने में आपके करियर में अच्छी सफलता प्रदान करने वाला साबित होगा। अगर मिथुन राशि के शिक्षा परीक्षा या प्रतियोगी परीक्षाओं की बात करें तो इसके अनुसार इस वर्ष मिथुन राशि के विद्यार्थियों के लिए वर्ष कई मायनों में बढ़िया रहने वाला है। हालांकि वर्ष की शुरुआत थोड़ी कमजोर रहेगी क्योंकि पंचम भाव में केतु महाराज रहेंगे और शनि महाराज अष्टम भाव में विराजित रहेंगे। इसके इससे एकादश भाव में राहु महाराज का प्रभाव भी पंचम भाव पर देखने को मिलेगा, जिससे कि शिक्षा के लिए आपके कुछ चुनौतियों का आपको सामना करना पड़ेगा और ये स्थिति अक्टूबर तक रहेगी क्योंकि अक्टूबर में जाकर राहु केतु पर, परिवर्तन करेंगे। लेकिन इस बीच देवगुरु बृहस्पति 22 अप्रैल को एकादश भाव में जाकर आपके तीसरे, पांचवें और सातवें भाव को देखेंगे। पंचम भाव अर्थात बुद्धि के भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि शिक्षा के क्षेत्र में आपको अच्छी उन्नति दिलवाएगी। प्रतियोगी परीक्षाओं की जो लोग तैयारी कर रहे हैं उन विद्यार्थियों को वर्ष की शुरुआत में ही कोई बड़ा तोहफा मिल सकता है और विद्यार्थी जो उच्च शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं उनके लिए शनि महाराज 17 जनवरी के बाद प्रभावशाली रहेंगे और अप्रैल मध्य आगे का समय उन्हें उच्च शिक्षा में उत्तम सफलता प्रदान करने वाला समय साबित होगा। विदेश में जाकर पढ़ने की इच्छा रखने वाले विद्यार्थियों को अप्रैल से मई के दौरान सफलता मिल सकती है। अगर हम आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो 2023 में मिथुन राशि वालों के लिए पारिवारिक जीवन के लिए बहुत अच्छे खबर सुनने को मिल सकती है। बृहस्पति महाराज आपके चतुर्थ भाव और दूसरे भाव पर पूर्ण दृष्टि डाले रहेंगे, जिसकी वजह से पारिवारिक जीवन में तनाव कम होगा, एक दूसरे के प्रति अपनत्व की भावना बढ़ेगी और परिवार में शुभ सामाजिक कार्यक्रम आयोजित होंगे। अगस्त से अक्टूबर के बीच पारिवारिक संबंधों में तनाव बढ़ सकता है क्योंकि मंगल का प्रभाव आपके चौथे भाव को पीड़ित करेगा और उससे पूर्व 10 मई से 1 जुलाई के बीच जब मंगल आपके दूसरे भाव में होंगे तो पारिवारिक जीवन में किसी प्रॉपर्टी विवाद को जन्म ले सकता है, जिससे कि परिवार की शांति भंग हो सकती है। लेकिन धीरे धीरे स्थितियां अनुकूल होंगी और जब बुध गोचर करके अक्टूबर के महीने में आपके चतुर्थ भाव में होंगे तब सभी समस्याओं में कमी आएगी और आप अपने पारिवारिक जीवन में खुश नजर आएंगे। मिथुन राशिफल 2023 के अनुसार माता पिता का आशीर्वाद आपके सारे काम बनाएगा और घर में खुशहाली आएगी। 22 अप्रैल को बृहस्पति महाराज आपके एकादश भाव में गोचर करेंगे, जिससे कि परिवार की प्रतिष्ठा बढ़ेगी। अगर हम आपकी संतान की बात करें तो मिथुन राशि वालों के लिए ये समय उतार चढ़ाव भरा रहेगा, क्योंकि पंचम भाव में केतु महाराज विराजमान रहेंगे और राहु का प्रभाव पूर्ण रूप से आपके पंचम भाव को प्रभावित करेगा। यही नहीं, वर्ष के शुरुआती महीनों में तो शनि महाराज अष्टम भाव में बैठकर पंचम भाव को देखेंगे, जिससे कि संतान को शारीरिक कष्ट और मानसिक तनाव मिलेगा। लेकिन इसके बाद 17 जनवरी को शनि महाराज कुंभ राशि में आपके भाग्य भाव में चले जाएंगे तथा समस्याओं में कुछ कमी आएगी। और 22 अप्रैल को जब बृहस्पति का गोचर आपके एकादश भाव में होगा और वहां वह आपके पंचम भाव पर पूर्ण दृष्टि से देखेंगे तो ये समय आपकी संतान के लिए पूर्ण रूप से आनंददायक साबित होगा। यदि आप संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं तो ये समय आपकी इच्छा पूरी हो सकती है। यदि आप पहले से ही संतान प्राप्त कर चुके हैं और तो इस अवधि में आपकी संतान की तरक्की होगी, उनका पढ़ने में मन लगेगा और विवाह योग्य संतान का विवाह भी हो सकता है। मिथुन राशि के वैवाहिक जीवन की बात करें तो 2023 के अनुसार वैवाहिक जीवन में कुछ उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। वर्ष की शुरुआत तो सूर्यदेव के सप्तम भाव में रहेंगे, जिससे कि जीवन साथी के व्यवहार में तनाव बढ़ेगा और शनि भी आठवें भाव में रहकर ससुराल पक्ष से तनाव बढ़ाने का काम करेंगे। फिर जनवरी के मध्य में जब सूर्य महाराज मकर राशि में चले जाएंगे तो आपके ससुराल में किसी की सेहत बिगड़ सकती है और उससे आपके संबंध भी बिगड़ सकते हैं। हालांकि उसके बाद धीरे धीरे स्थितियां संभले संभलनी शुरू हो जाएंगी। 2023 में जब 22 अप्रैल के बाद आपका समय बढ़िया शुरू हो जाएगा और क्योंकि बृहस्पति महाराज अपनी पूर्ण दृष्टि, नवम दृष्टि आपके सप्तम भाव से पर डालेंगे, जो कि दाम्पत्य जीवन में प्रेम और अपनत्व की भावना को बढ़ाएगा, एक दूसरे के प्रति जिम्मेदारियों का भाव भी बढ़ाएगा और आप और आपके जीवन साथी के बीच सामंजस्य मधुर बनेगा और रिश्ता भी मजबूत होगा। इस वर्ष के अंतिम महीने के दौरान आप अपने जीवन साथी के साथ किसी तीर्थ स्थान की या फिर अच्छी जगह घूमने जा सकते हैं, जो कि आपके रिश्तों को और भी प्रगाढ़ बनाएगा। अगर हम 2023 में मिथुन राशि के स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो वर्ष की शुरुआत कुछ कमजोर रहेगी। केतु महाराज के पंचम भाव में विराजित होना, शनि देव के अष्टम भाव और सूर्य देव के सप्तम भाव और मंगल के द्वादश भाव में होने से स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याएं वर्ष की शुरुआत में आपको परेशान करेगी। इससे पूरे वर्ष राहु केतु की स्थिति के अनुसार आपके उदर रोग होने की प्रबल संभावनाएं रहेंगी। इसके लिए आपको सदैव ही संजीदा रहना होगा और अच्छा खान पान रखने की आपको सलाह हम दे रहे हैं, क्योंकि यदि आपने ऐसा नहीं किया तो आपको परेशानियां महसूस होगी और अस्पताल के चक्कर भी आपको काटने पड़ सकते हैं। वर्ष की शुरुआत में जब शनि अष्टम और मंगल द्वादश में विराजमान होंगे तो उस दौरान किसी तरीके की शारीरिक क्षति, चोट या फिर दुर्घटना होने या फिर शल्य चिकित्सा होने के भी योग बनेंगे, इसलिए आपको सावधान रहना चाहिए। मिथुन राशिफल 2023 के अनुसार उसके बाद वर्ष के मध्य में बृहस्पति के एकादश भाव में गोचर करना और शनि देव का नवम भाव में होना स्वास्थ्य में अच्छी तंदुरुस्ती और का रास्ता प्रशस्त करेगा। राहु के जब 30 अक्टूबर को दसम भाव में आएंगे तो केतु चौथे भाव में जाने से किसी तरीके की मौसमी संक्रमण आपको परेशान कर सकता है। 2023 में हम अगर मिथुन राशि के वित्तीय राशिफल की बात करें तो आपको पूरे वर्ष आर्थिक तौर पर अच्छी स्थितियां प्राप्त होने का अनुमान इस बार हम लगा सकते हैं। वर्ष की शुरुआत में शनि और शुक्र की युति आपके अष्टम भाव में होने के कारण आर्थिक तौर पर यह समय कमजोर रहेगा। मंगल भी बकरी अवस्था में द्वादश भाव में रहेंगे कि जो कि आपके खर्चों में बढ़ोतरी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जैसे ही शनि का गोचर जनवरी के महीने में आपके नवम भाव में होगा, स्थितियों में बदलाव आने लगेगा। उसके बाद शुक्र महाराज भी गोचर करके राशि बदलेंगे और बृहस्पति का गोचर जब अप्रैल में एकादश भाव में हो जाएगा तो फिर आर्थिक तौर पर ये आपको उत्तम परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। आपके पास कुछ ऐसे अवसर आएंगे जो कि आपको आर्थिक तौर पर सुदृढ़ बनाएंगे। वर्ष के मध्य में अर्थात अप्रैल से अगस्त के दौरान आपको आर्थिक तौर पर कोई लाभ मिल सकता है। इस समय के दौरान सरकारी क्षेत्र में भी लाभ के योग बन सकते हैं। उसके बाद सितंबर से नवंबर के बीच आप आर्थिक तौर पर कुछ बचत करने में सक्षम रहेंगे और दिसंबर का महीना भी आर्थिक तौर पर लाभ प्रदान आपको कर सकता है। अगर हम मिथुन राशि के व्यापारिक राशिफल की बात करें तो व्यापार जगह से जुड़े हुए लोग ये वर्ष अनुकूल रहने की, ये समय आपके अनुकूल रहने की पूरी संभावना है। वर्ष की शुरुआत तो तनावपूर्ण होगी क्योंकि शनि के अष्टम भाव में होना और मंगल का द्वादश भाव तथा सूर्य का सप्तम भाव में विराजित होना आपके व्यापारिक साझेदारी के साथ संबंधों में उतार चढ़ाव लेकर आएगा, जो कि आपके व्यापार को नकारात्मक रूप से प्रभावित करेगा। लेकिन जैसे ही वर्ष आगे बढ़ेगा आपके व्यापार में उन्नति होती हुई दिखाई देगी। शनि देव के 17 जनवरी के आपके भाग्य स्थान पर जाने से भाग्य में बढ़ोतरी होगी, जो कि रुकी हुई योजनाओं को फिर से जान डालने का काम करेगा और आपके जो प्रोजेक्ट कहीं रुके हुए थे वे भी पूरे होने चालू हो जाएंगे। इसमें इसकी बदौलत आपको आपके व्यापार में विस्तार होता हुआ दिखाई देगा। फिर 22 अप्रैल को बृहस्पति महाराज आपको चारों दिशाओं से उन्नति प्रदान करेंगे और इस दौरान कोई नया व्यापार आप शुरू करना चाहते हैं, फिर वर्तमान व्यापार में वृद्धि करने में विश्वास करते हैं तो इसमें आप सफल भी रहेंगे। वर्ष के अंतिम महीनों में जब अक्टूबर में राहु का गोचर आपके दशम भाव में होगा तो आपको कुछ ऐसी योजनाएं आप बनाएंगे जो कि शुरू में किसी की समझ नहीं आएंगी, लेकिन आपके व्यापार को बहुत प्रसिद्धि और सफलता प्रदान करेंगे। अगर आपकी संपत्ति और वाहन की बात करें तो मिथुन राशि को के लिए ये समय मध्यम रहने की संभावना है। वर्ष की शुरुआत में आपको किसी भी तरीके की खरीदारी करने से बचना चाहिए, चाहे वह चल संपत्ति हो या फिर अचल संपत्ति, क्योंकि सूर्य, मंगल और शनि और राहु का प्रभाव संपत्ति खरीदने के लिए अनुकूल दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन शनि देव के द्वारा भाग्य में वृद्धि से आपको आपको लाभ मिलने की पूरी स्थितियां बन रही हैं। आपको कुछ नया कंस्ट्रक्शन आप करवा सकते हैं और कुछ मकान को आप बढ़िया बनवाएंगे। इसके अतिरिक्त आप मार्च से अप्रैल के बीच कोई अचल संपत्ति भी खरीद सकते हैं। ये संपत्ति आपके वैभव को बढ़ाने वाली होगी। बुध महाराज जी की कृपा से अक्टूबर का महीना आपको कोई बड़ा वाहन खरीदने के योग भी बनाएगा। मिथुन राशि के अनुसार इस दौरान कोई वाहन खरीदना आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित होगा। आपका वाहन आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। साल के अंतिम दो महीने नवंबर और दिसंबर किसी भी तरीके की खरीद फरोख्त करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपको परेशानियां हो सकती हैं और आप किसी झगड़े में पड़ सकते हैं। ये वर्ष सामान्य तौर पर शुभ फलदायी साबित हो सकता है। अगर आपकी धन और लाभ की स्थितियों की बात करें तो मिथुन राशि वालों के लिए राहु महाराज की उपस्थिति एकादश भाव में होने से शुरुआत में आपको आमदनी आपकी अच्छी देखने को मिलेगी। ये बढ़ोतरी के दिन वह दिन बढ़ती जाएगी। लेकिन वर्ष की शुरुआत में शनि का अष्टम भाव में विराजमान होना और मंगल का वक्री होना, आपके द्वादश भाव में होना, इससे आपको आर्थिक रूप से कमजोर बनाएगा और धन हानि के योग भी बनाएगा और खर्चों में अप्रत्याशित रूप से बढ़ोतरी भी देखने को मिलेगी। इसके बाद सूर्य देव भी जनवरी में आपके मकर राशि में अष्टम भाव में चले जाएंगे, तो जो कि समस्या को और ज्यादा बढ़ा सकते हैं। लेकिन उसके बाद शनिदेव भाग्य स्थान पर गोचर करना और बृहस्पति का दसम और एकादश भाव पर प्रभाव डालना, मंगल का तीसरे भाव में जुलाई में जाना, जुलाई और अगस्त के दौरान उत्तम धन लाभ के योग बनाएगा। फिर बृहस्पति महाराज की कृपा से आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी और फिर 30 अक्टूबर को राहु महाराज भी एकादश भाव को छोड़कर दसम भाव में आएंगे और बृहस्पति अकेले एकादश भाव में रहेंगे, तो ये आपके लिए बहुत ही उत्तम अवस्था होगी, क्योंकि इस दौरान किए गए छोटे प्रयास भी आपको उत्तम सफलता दिलाएंगे और आपको धन लाभ हो सकता है। अप्रैल से मई के बीच में सूर्य के एकादश भाव में जाना आपको थोड़ी परेशानियों में डाल सकता है या आपको सरकारी क्षेत्रों में कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अगर 2023 में हम मिथुन राशि के प्रेम राशिफल की बात करें तो 2023 में मिथुन राशि वालों के लिए प्रेम संबंधों में उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी। विशेष रूप से जनवरी से लेकर अप्रैल तक के बीच का महीना प्रेम संबंधों में समस्या बने रहने की संभावना है। जनवरी का महीना तो ज्यादा समस्यापूर्ण रहेगा और झगड़े होने की संभावना भी बनी रहेगी। लेकिन 22 अप्रैल को जब देव गुरु बृहस्पति एकादश भाव में प्रवेश करेंगे तो आपके पंचम भाव और सप्तम भाव को पूर्ण दृष्टि से देखेंगे, तो ये आपको प्रेम संबंधों में रूमानियत पैदा करेगा। आप अपने रिश्तों में प्रगाढ़ता महसूस करेंगे और धीरे धीरे एक दूसरे के प्रति आकर्षण महसूस करेंगे। मिथुन राशि 2023 के अनुसार अगर इसी वर्ष आप अपने प्रियतम को विवाह का प्रस्ताव भी दे सकते हैं और संभव है इसमें आपको सफलता मिल जाए और इसी वर्ष आपका प्रेम परिपक्व भी हो जाएगा और शादी के बंधन में भी आप बंध सकते हैं। अगर 2023 में हम आपके भाग्यशाली अंक की बात करें तो वो आपके लिए 3 और 6 रहने की संभावना है। अगर आपका 2023 अच्छा रहे, इसके लिए आपको कुछ ज्योतिषीय उपाय करना चाहते हैं तो प्रतिदिन अपने घर में भोजन से की पहली रोटी गौ माता के लिए आपको निकालनी चाहिए। प्रत्येक बुधवार को गौ माता को हरा पालक, हरा चारा अथवा हरी सब्जियां खिलाएं।
साबुत मूंग आपको खिलानी चाहिए। भगवान विष्णु को समर्पित श्री विष्णु सहस्त्र नाम पाठ का आपको स्रोत का आपको पाठ करना चाहिए, ये आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। बुधवार का व्रत आप करेंगे तो ये आपको निरोगी बनाएगा और व्यापार में उन्नति भी प्रदान करेगा। आपको उत्तम गुण वाला पन्ना धारण करना आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। इस रत्न को आप अपनी कनिष्ठा उंगली में शुक्ल पक्ष के दौरान बुधवार के दिन धारण कर सकते हैं, लेकिन कोई भी रत्न बिना ज्योतिषी की सलाह के नहीं धारण करना चाहिए। यदि आप किसी कठिन समस्या से जूझ रहे हैं या फिर बीमार हैं तो आपके लिए गजेंद्र मोक्ष स्रोत का पाठ करना, श्री राम रक्षा स्रोत का पाठ करना बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, उपयोगी लगी होगी। अगर ऐसा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।